और अपने बेटों को भी जड़ा नजर में रखिये हम समझते हैं मेरा बेबी आए मेरा बेबी अभी तो सिरफ 16 साल का है पाकिस्तान प्रनोग्रफी के अंदर सेकिंड पॉजिशन पर है दुनिया भर में सबसे ज्यादा पॉण वेबसाइड नंबर टू पॉजिशन में पाकिस्तान में देखी जाते हैं सोच के घिनाती है दुख होता है और 90% यूथ है 10% बुड़ा माश्रा है 90% यूथ है जो पॉण वेबसाइड पर विजिट करते है जब ये लड़के देखेंगे बेटे और बेटियां देखेंगे और उसके बाद उनका क्लोज इंटराक्शन फिजिकल इंटराक्शन होगा कैसे हो सकते है कि दर्म्यान में शेतान ना आए याहिया अलेसलाम को भटकाने के लिए तो शेतान आ गया हमारे बच्चे ऐसे वली होना कि उनके उपर शेतान ने आएगा कौन सा मंतर पढ़के फूका है आपने ना माएं आखें बंद करें ना उलादें आखें बंद करें अलहम्दोले इस कमरे में कोई इती छोटी बच्ची नहीं बैठी जिसको मेरी बास समझना रही हो सबको समझ आती है अच्छी फैमिली के लड़के है अच्छी फैमिली की लड़के है बर शेतान भी तो दर्मियान में है वो शेतान जो शरीफ माबाप को लड़ा सकता है वो दो नाह मेरम मर्द और और औरत के दर्मियान में मामला डिस्टरब नहीं कर सकता एक को बहका नहीं सकता यहिया लएसलाम के लिए भी तो बहकाने का यही अंदास था बादशा को शतान ने कहा जिससे शादी करना चाहते हो उसी को भेजो यहिया लएसलाम के पास सिड्यूस करने के लिए वो औरत आई याहिया अलेसलाम को सिड्यूज करने के लिए लेकिन याहिया अलेसलाम अल्ला के नभी थे तक्वा रखने वाले थे अपनी अबादत में बहुत आगे थे वो नौचवान थे जो अबादत करते हुए ग्रोह हुए थे जिनकी अबादत उनको एनरजाइस करती थी तो अल्ला ने उनको बचा लिया लेगिन कहा जाता है इसी इंसिडेंट के बाद क्योंकि उनने फत्वा नहीं दिया वो बादशा की भधीजी के ट्रैप में नहीं आए बादशा ने उनको मुर्डर करवा दिया उनको गतल करवा दिया ये आजमाईश आई उनके उपर इसी तरह से आपने हदीश का वो बहुत मशूर वाकिया सुना है वो जो तीन लोग एक तुफान में एक गार में बंद हो गए थे और पिर गार के सामने पत्थर आ गया था बड़ा सा तो फिर तीनों ने बारे बारे अपनी अपनी कोई नेकी जो उन्होंने सिर्फ अल्ला की खातिर की थी उन्होंने उसको मेंशन किया कि अल्ला हमारी ये नेकी सिर्फ आपकी खातिर थी हमारी इस नेकी की वज़़ा से हमें इस मुश्किल से निकालने है तो जो उनमें से एक शक्स था, उसने अपनी कहानी सब को बताई कि मेरी एक कजन थी, जो मुझे शदीद प्यारी लगती थी आपका भी कजन हो सकता है जिसको आप शदीद प्यारी लगती हो अब इसका मतलब ये थोड़ी है कि जो आपको प्यारा लगता है आप विंडो शॉपिंग ना करें खाली, आप उसके साथ जो करना चाहें वो कर लें लॉट्स अफ तिंग्स अर गूइंग आउन मा समझती है, मेरे बच्चे इतने मासूम है क्या कुछ नहीं हो रहा है इस माश्रे के अंदर जहां आपका मीडिया पहुँच चुका है हमारे तो अब तो सुने ड्रामों का भी बहुत बुरा हाल हो चुका है मैंने तो एक अरसे से ड्रामे देखना बिल्कुल छोड़ दिया मगर सुना यह है कि अब तो ड्रामों का भी बुरा हाल हो गया एक वक्त था, मैं अगर अगर अपना बच्पन याद करती हूँ, हमारे बच्पन में वो जो Mind Your Language टाइप इस तरह की जो थी, वो सीरीज आया करती थी, यह पाकिसान की तो नहीं थी और भी इस तरह की शोज आते थे, even उन western शोज के अंदर वो husband wife को दो अलग-अलग single bed पे दिखाते थे, अगर आप में से कुछ को याद हो तो आपको अंदाजा होगा, पाकिसान में भी एक time था, मिया बीवी को दिखाते थे तो single bed दो अलग-अलग रखे होते थे, is there any boundary now which you can see and observe, कहां तक हम पहुँच चुके हैं, और आपके तो पाकिस्तान का 60-65 साल में ये हाल ना होता, निकल आएए अपनी इस fallacy से बाहर, brainwashing हो रही है और कुछ भी नहीं हो रहा, अगर अपनी brainwashing करनी है, अपनी ऑलाद की करनी है, तो जाके उनको Quran के सामने बिठाई है, it's a better brainwashing, and you will be on the safe side actually, at the time of your death and after your death, ये brainwashing आपको फाइदा देगी, तो जब ये शक्स कहता है कि मुझे अपनी कजन बहुत ज्यादा पसंद थी, इतनी पसंद थी, इतनी पसंद थी कि दुनिया में कोई मर्द इतना किसी औरस से महबत नहीं कर सकता, और इसने अपने दोस्तों को बताया, कि हुआ ये कि मैं उसको सेड्यूस करने की कोशिश करता था, मगर वो मेरी तरफ बिलकुल अट्रैक्ट नहीं होती थी, फिर एक वक्त आया कि हमारे इलाके में कहद आ गया, और जब कहद आया, तो इस मेरी कजन की हालत ये हुई, इसकी फैमली की, कि इनको पैसों की जरूरत पड़ गई, तो ये मजबूरी में मेरे घर आई, कि हमें कुछ अनाज या पैसे दे दीजे, तो मैंने उसको मेरी कजन ने मुझसे कहा, इत्तकिल ला, अल्लह का तक्वा इख्तियार करो, और ये शक्स कहता है, अल्लह, मैं उससे बहुत महबत करता था, लेकिन सिर्फ इस एक जुमले ने, मुझे इस औरत से दूर कर दिया, मैं उठा, और अपना पैसा भी वापस नहीं लिया, और मैं आप जानते में उससे बहुत महबत करता था, तो हमारी मुझकल दूर कर दीजे, और फिर हदीस में आता है, उस शक्स की इस बात के उपर गार का पत्थर थोड़ा सा साइट पर हो गया, सिरग गया, आजमाशे आती हैं, जो आजमाशों में विद्स्टेंड करते हैं, वही कामियाब लोग होते हैं, इमाम अद्धाह भी इसी तरह से एक वाक्या लिखते हैं, कि एक मरतबा, एक आदमी, औरत को जबदस्ती सहरा में ले गया, और उससे कहा, देखो किसी को पता नहीं चलेगा, मुझे यह अलफाज में किताब में पढ़ ड़ी थी, ऐसे लगा था ज descriptions के मिल जाते हैं, it's a easy safe sex outside the boundary of nikah, कैसे लड़कियां pregnant होती हैं, और कैसे पिर ECPs के लिए भागती हैं, emergency pill खाने के लिए, मैं कोई आपको ड्रामों के किस्से और फिल्मों के किस्से नहीं बता रहे हूं, this is happening under our noses, इसी शहर के अंदर, उस शक्स ने कहा कि देखो, ना यहां कोई तुम्हें देखेगा, ना मुझे देखेगा, हम अपनी खुआश फूरी करते हैं, और फिर हम वापस चले जाएंगे, यहां कोई भी नहीं है, अधेरी रात है, और सिरफ आसमान पर सितारे हैं, उस ओरत ने कहा, आइना हुआ अल छोड़ के भाग गया, सिरफ अल्लह का खौफ, सिरफ अल्लह का खौफ, इनसान को इस गुनाह से बचा सकता है, इसी तरह से, एक और बहुत एहम वाक्या, हदीस की किताबों में आता है, और मुसलिम ट्रडिशन में बहुत एहम है, इमाम सीरिन का वाक्या भी एक है, वो कहत जाता था कि ये शैतान है, आप और मैं औरते हैं और में अंदाज़ा नहीं है, मर्दों को आते हैं ऐसे खौब, हर औरत, हर खुबसूरत औरत, अगर एक खुबसूरत औरत है, आपको अच्छी लगेगी, कम ओन, बी नाच्रल, आपको अच्छी लगेगी, वट अबाउट एक खुबसूरत औरत, एक मर्द को कैसी लगेगी, आप से सौ गुना ज्यादा अच्छी लगेगी, और मर्द के जहन को औरत के हिसाब से अल्ला ने ऐसे बनाया, कि मर्द उसको फैंटसाइज कर लेता है, यह जो आप अपनी प्यारी प्यारी दस्वीरें फेस्बुक पर ड मर्द देखते रहते हैं, और क्या कुछ नहीं हो रहा सोशल मेडिया पर, फोटोशॉप का एप, सौफ्वेर सब जानते हैं न, सब बच्चों को पता है फोटोशॉप का, जितनी पॉन, पॉन, मूवीज पाकिस्तान में बन रही हैं, आपका फेस्बुक की तस्वीर लेकर, फोटोशॉप करके आपका चेहरा उतारेंगे और उस नेकिड औरत पर लगा देंगे, this is not a fun, it's not a joke, कितनी औरतें, कितनी लड़कियां ब्लैकमेल हो रही हैं, माबाप की हालत बुरी हुई भी है, इसलिए कि उनसे वीडियो बनाकर माबाप को ब्लैकमेल करने के लिए फितने का दौर है, it's the time of फतन, और यह वही टाइम है जिसमें आप सलिए लगा था, एक वक्त आएगा जिसमें इमान पर चलना will be equivalent, कि आपने जलता हुआ अंगारा हाथ में पकड़ा हुए, yes it is difficult but it's not impossible, देखें आजमाईश तो किसी भी सूरत में आनी है, हम समझते हैं, हम जिसे चाहो जीओ, तो कोई आजमाईश नहीं आएगी, आजमाईश तो भी आएगी, देख लें उन औरतों को और उन मर्दों को जिनके ओपर या आजमाईश आ रहे हैं, तो बहतर नहीं है, अल्ल्ह की अबादत करते हुए, ल्ल्ह की बात मानते हुए, ल्ल्ह की फर्मा ब मैं खुआप में भी अपनी नजरों से दूर कर लेता था अल्ला हमारे मर्दों को, हमारे बेटों को और हमारे शोहरों को ऐसा तक्वा अता करे कि खुआप में भी खुबसूरत औरत नजर आए तो नजर भेल ले वो कहेंगे क्यों? खुआप है भई उसमें कहाई दरासे आपको तक्वी की बात है ना, खुदाखौफी की बात है अबैद अबन अमेर रदियल्लाहुएन सहाबी है अबैद अबन अमेर सहाबा के भी स्कॉलर थे और अबैद अबन अमेर के लिए मशूर था कि बड़े हैवी लेक्चर्स दिया करते थे यहाँ तक अब आप अंदाज़ा करें हजरत अमर इनका लेक्चर आके सुना करते थे तो बड़ा हैवी लेक्चर दिया करते थे और बड़े मुत्टकी इनसान अपने माश्रे में मशूर थे इस दोर में एक इसी इलाके में, मक्का के इलाके में, एक औरत थी, जो एक्स्ट्रा-अर्डिनरी खुबसूरत थी, बास लोगों को अल्ला ताला ने एक्स्ट्रा-अर्डिनरी खुबसूरत बनाया होता है, बहुत खुबसूरत थी, चेरा चुपाती थी, निकाब लगाती थी अपना, औ एक मर्दब आपने शोहर से कहती है शीच आइने के सामने खड़े हो के कि कोई हो नहीं सकता जो इस खुबसूरत चेहरे को देखे और टेम्ट नहो उसका शोहर कहता है हाँ बात तो सही है सिवाए एक मर्द के बीबी ने पूछा कौन तो शोहर ने कहा अबैद इबन उमेर वो तुम्हारी खुबसूरती से भी टेम्ट नहीं होंगे अल्लह अपने बंदों के हिफाज़त करता है इसलिए के अल्लह के बंदे अपने आपको कुरान की और इवादत की हिफाज़त में रखता है उस औरत ने अपने शोहर से कहा allow me to seduce him मुझे अजासत दो कि मैं जाके उनक ट्राप करने की कोशिश करो शोहर ने का जाओ जाके कोशिश कर लो ये गई अपना नकाब लगा के गई और ऐसे गई कि जैसे ये फत्वा पूछने के लिए आई है पास आके बैठी और उसके बाद कहती है कि मैं थोड़ा और करीब चली गई और जब मैं करीब गई तो मैं अपना चेहरा खोल दिया जब मैंने चेहरा खोला खुबसूरत ओरत थी अभी आपको क्या बताया एक नॉर्मल हेल्दी मर्द किसी खुबसूरत ओरत को देखें का तो उसको अच्छी लगेगी जब इस ओरत ने अपने चेहरे से पर्दा हटाया तो अबैद इबन अमेर ने so complete my need seduce करें ना अबैद इबन अमेर को यानि तुम मेरी need फुल्फिल करो मुझे तुम में attraction महसूस हो रहे ग्याए अबैद इबन अमेर scholar थें ना ये ने के डंड डपट के बाएर निकाल दिया, धक्के मार के बाएर निकाल दिया एक औरत जिसके जहन में शेतान ने ये फुतूर डाला था उसका दिमाग भी तो सीधा करना था उबैद इबने उमेर कहते हैं मेरे सवालों का अगर तुमने सही जवाब दे दिया तो मैं तुम्हारी नीड पूरी कर दूँगा उदर ने सवाल किया, यह बताओ, जब मौत का फरिश्टा तुम्हारी रूह निकालने आएगा क्या तुम उस वक्षुश होगी अगर तुम्हारी आज ये नीड मैंने पूरी कर दी तो औरत कहती है, अलाहुमाला, नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं, मैं खुश नहीं होंगी अबैद अबने अमेर कहते हैं, सदक ती, सच कहा तुमने फिर अबैद ने पूछा, क्या तुमको जब कबर में दफना दिया जाएगा और फरिष्टे उठा कर तुमसे सवाल करेंगे, उस वक्या तुम खुश होगी अपनी इस नीड की वज़े से अगर मैंने पूरी कर दी, कहती है, अलाहुमाला, नहीं, बिल्कुल नहीं, मैं खुश नहीं होंगी अबैद अबैद ने कहा, सदक ती, सच कहा तुमने पिर उबैद बिन उमेर ने पूछा, अगर सरात तुम क्रॉस कर रही होगी, और तुम्हें नहीं मालूम होगा कि तुम कामयाबी से सरात क्रॉस कर लोगी कि नहीं, इसलिए कि तुम्हें नहीं पता जहन्नम का कौन सा कांठा तुमें नीचे खेंच ले, क्या उस वक्त तु तुम मीजान में अपने इस इवल सिन को देखोगी, इस गुनाह को देखोगी, तो क्या तुम खुश होगी अगर मैं तुम्हारी ये नीड अभी पूरी कर दूँ कहती है अलाहुमाला उंची आवाज ने बोला उसने नहीं, कभी भी नहीं हजद अबैत ने कहा सदक ती हजद अबैत ने कहा ये बताओ जब तुम अल्लह के सामने खड़ी होगी और अल्लह तुमारे इस अमल की ये जो तुम उसे अपनी नीड पूरी करने की बात कर रही हो, इसकी फिल्म तुमको दिखा देंगे, इसको तुमारे सामने नशर कर दिया जाएगा इसको तुमारे सामने दिखा दिया जाएगा आज की जुबान में इसकी सीसी टीवी फुटेज सबके सामने तुमें दिखाई जाएगी, आल्लह सामने मौजूद होगा तो क्या तुम उस वक्ट खुश होगी? चीख कर बोली तीन मरतबा अलाहुमा ला अलाहुमा ला अलाहुमा ला حضرت अबेद ने कहा सदक टी फत्तकिल्ला याअमतिल्ला ए आल्लह की बंदी अल्लह का तक्वा इख्तियार करो फ躂द अन् अमल्लाहु अलिएक वाहसना इलैक अल्ला ने तुमको नेमतें दी हैं, उसको अल्ला के रास्ते में इस्तिमाल करो इस ओरत ने ऐसी तौबा की, ऐसी तौबा की, कि इतनी अबादत गुजार हो गई कि इसका शोहर जो था वो बाद में हज़रत अबैस से शिकायत किया करता था कि मेरी बीवी हर रात दुलन की तरह अंतियार होती थी ऐसा क्या आपने इस पर जादू कर दिया, कि अब यह हर रात जो है, वो मेरी जरूरत पूरी करके फिर नमास पर खड़ी हो जाती है, हर वक्त जहुद इक्तियार करती रहती है अपने दिल को मजबूत कीजे, अपने अललह से मदद मांगिये, अपने अललह से तौफीक मांगिये कोई गुनजाइश नहीं है कि हमारे फ्रेंड्स सरकल के अंदर लड़किया होते वे लड़के हों और लड़के होते वे लड़किया हों आपके वाटसाइप ग्रॉप्स हैं, आप उसमें बातें करते हैं, कीजे विदिन लिमिट्स, विदिन लिमिट्स, कीजे कोशिश कीजे, प्राइविट चैट मत करें नड़कों के साथ याद रखें, इस इस कॉल्ड साइबर खल्वा आप सलिए लिए वे सलम ने कहा है, कि जब एक नामहरम मर्द और एक नामहरम औरत एकटे होते हैं, तो तीसरा दरम्यान में शैतान होते हैं, आप किसी के साथ अगर अकेले नहीं हैं किसी जगा पे, किसी कमरे में, वोट इस वाटसाइप चाटिंग विंडो, इस इस साइबर खल्वा, इस इस साइबर खल्वा, ये भी तनहाई है आपके, इंटरनेट की तनहाई है, इसकी अजासत है, बिल्कुल अजासत नहीं है, प्लीज, ये रास्ता, मैं आपकी नियत पर शक नहीं कर रहे, ने किसी बच्चे की नियत पर शक नहीं करें, अल्ला ने कहा है, ये रास्ता गुना की तरफ लेकर जाएगा, बस मेरा इमान होना चाहिए, मेरे रब ने कहा है, मैं अपने रब की नाफरमानी नहीं कर सकते हैं, किसी को बुरा डिकलियर करने की बात नहीं है, अपने लिए इहत्यात और प्रिकॉशन थामने की बात है, इस से पहले कि कोई हम से गलती हो, इस से पहले कि हमारे लाइफस्टाइल के अंदर गुना शामिल हो जाएं, इस से पहले कि आपकी कल की जिन्दगी में आज की जिन्दगी का इंपक्ट находится, आज इतनी यह अन्मेरिट बच्चियां, दोस्तियां रखते हैं तो क्या हो गया? उसकी भी दोस्तोंगी. Are we living in such societies? तो फिर वो ही होगा जो आपको आज अपनी नाक के नीचे नजर आ रहा है. जरा divorce rate तो चेक कीजिए, सिंध हाई कोट का. intolerance level तो चेक कीजिए, औरतों में और मर्दों में. वल खबीथून लिल खबीथाद. जब आप और में ऐसी जिन्दगियां गुजारेंगे, तो फिर नसीब में ऐसे ही लोग आएंगे. और जब नसीब में ऐसे लोग आएंगे, तो फिर सिर्फ और सिर्फ डिप्रेशन, स्ट्रेस और डिस्पेर का शिकार होंगे हम. कुछ नहीं होगा. अल्ला को नारास करके हम खुश नहीं हो सकते. अल्ला की नाफर्मानी करके हम पुर सकून नहीं रह सकते. अल्ला की दीवी शरियत को तोड़ के हम जिन्दगी को तरक्षी के साथ नहीं गुजार सकते. ये फेक मॉडिफिकेशन अपने उपर से उतार कर भेंकिये. आप दीन की अलम बरदार हैं आप पर जिम्हदारी है आपके उपर रिस्पॉंसिबिलिटी है आपने अपनी क्लास की लड़कियों को अपनी उनिवर्स्टी की लड़कियों को इस रास्ते पर लेकर आना है यह आपका काम है और अगर आपके घरों के अंदर आपके भाई या आपके शोहर इन चीजों में इन्वाल्व हैं खुदाना खास्ता तो प्लीज अपनी दुआओं को बढ़ा दीजे जहां तक भाई का मामला है उसको समझाया जा सकता है जहां तक शोहर का मामला है अगर मामला सिरफ चैटिंग की हद तक है तो मेरा आपको मशवरा ये है कि गिड़गडा कर तहजद में अल्ला से दुआएं मांगे गिड़गडा ही अल्ला के सामने और अपने इखलाक और अपने किरदार से अपने शोहर का दिल जीतने की कोशश करें अगर कोई खुदाना खास्ता बिलकुल ग्रॉस पागल बने वाला आदमी नहीं है तो नॉर्मल आदमी है शेतान की बातों में आ गया है याद रखेगा ये बात इस मामले में आप शोहर की तर्बियत नहीं कर सकते हैं अगर आप उसको पिन पॉइंट करेंगे मुझे पता चल चुका है आपकी दोस्ती किस से मैंने देख लिए आपकी चैट मुझे मालूम है आपका पासवर्ड उसके बाद क्या होगा उसके बाद सिरफ जगड़ा होगा लडाई होगी और कुछ भी नहीं होगा एक दुआ कीजिए दूसरा अपने किरदार और अपने इखलाग को बेहतर करने की कोशिश कीजिए और तीसरा ये कि अपने शोहर के साथ प्यार महबबत का मामला ऐसा रखिए कि उनको किसी दूसरी औरत की तरफ देखना ना पड़े बास लोग होते हैं प्यार मामला अपने की तरफ देखना और आपके दीन की तरफ इनको जोडने का जरिया बन सकें अल्ला हमारी औलादों का हाथ पकड़के इनको दीन पर चला देए अल्ला इनके दिलों की सखती दूर कर दे अल्ला इनकी अकलों को अपने गुराण और अपने कलाम के ताबे कर ले Allah इस उम्मत से आपने बड़ा काम लेना है Allah हमारी उलादों को भी उस नेक काम का हिस्सा बना दीजिया Allah रमजान के आखरी दिन है और हमारे तूटे पूटे नेकियों के साथ हमारे छोटे छोटे आमाल है Allah हम आपसे गडगडा के दुआ करते है हमारे गुनाहों को माफ कर दे हमारे गुनाहों का इंपक्ट हमारी उलादों पर ना आए हमारी कमजोरियों का इंपक्ट आने वाली नसलों पर ना आए Allah अपने हमें कल्मा गो पैदा किया Allah हमारी जुर्यत को आने वाली नसलों को कल्मा गो रख Allah हमें कलमे को थामने वाला बना दे Allah हमारे लिए इस फितने के दोर में इमान पर काइम रहना आसान बना दे Allah हम शेतान से बचने की ताकत नहीं रखते मगर सिरफ आपकी मदद के साथ Allah स्कूल हो या कॉलेजिज हो या वर्क प्लेसिज हो या दुन्या की कोई जगा हो Allah हमारी उलाद की हिफाज़त फर्मा अपने रहमत वले फरिष्टों के साथ Allah हमारी उलादों को थाम के रख Allah जो हिदायत पर हैं उनको हिदायत पर काइम रख Allah जो हिदायत के रास्ते से दूर जा रहे हैं اللہ उनको पकड के सिराते मुस्तकीम पर लेया اللہ अजाब से पहले हमें हिदायत दे दे اللہ तकलीफ से पहले हमें हिदायत दे दे اللہ मौत से पहले हमें हिदायत दे दे اللہ तमाम मरहुमें की बक्षिश फरमा اللہ तमाम लोगों को जहन्म की आख से बचा اللہ ہماری گردنوں کو آکھ کے عذاب سے محفوظ رکھ اللہ ہماری گردنوں کو آکھ کے عذاب اور قبر کے عذاب سے دور رکھ اللہ ہمارے لئے ایمان پر خاتمہ جو ہے وہ لکھ तीजै اللہ ہمیں ایسے حال میں موت دے کہ ہم اپنے انجام سے خوش ہوں اور آپ ہم سے راضی ہوں سبحانک اللہ हुम्मा बभी हम्दी का नश्दु अर्भाइब